वेलकम बच्चों। आज हम लोग इत्या पांचवी यानी कक्षा पांचवी की मराठी विषय की पढ़ाई करने जा रहे हैं। मराठी सुलभ भारती इयत्ता पांचवी। और आज हम आठवां पाठ जो एक कविता है वो पढ़ने जा रहे हैं। पहले हम कविता का नाम देखते हैं। धड़ा आठ, Konapasun Kay Ghayve. पहले इस कविता को मैं आपको गाकर सुरताल में बताऊंगी, फिर उसके बाद पूरी कविता का अर्थ समझाऊंगी, ठीक है। सूर्यापासून रंग घेऊया, चंद्रापासून शांती, चमचमणाऱ्या ताऱ्यापासून दिव्य घेऊया कांती, फुलापासून गंध घेऊया, कोकिळाकडून गाणे, झुळझुळणाऱ्या झऱ्यापासून घेऊ नवे तराणे, झाडापासून घेऊ सावली, मातीपासून जगणे, गळगळणाऱ्या ढगापासून घेऊ जीवन गाणे, प्रभात काळी एक शिकूया, जगवित जीव जगूया, संध्या समयी एक होऊनी सारे मित्र हसूया। नीलम मानगावे। इस कविता को किसने लिखा है? नीलम मानगावे ने। अब इसका अर्थ समझेंगे हम लोग। सूर्यापासून रंग घेऊया। देखो इसमें पाठ की शुरुआत में एक बोला है Konapasun Kay Ghayve, यानी इस प्रकृति में जितनी वस्तुएं हैं, जितनी चीजें देव ईश्वर की बनाई हैं, उन सब से हम कुछ ना कुछ सीख ले सकते हैं, कुछ ना कुछ अच्छी चीजें हम ग्रहण कर सकते हैं। उसमें जैसे पहले सूर्यापासून रंग घेऊया, सूर्य से क्या लेंगे हम? रंग लेंगे। आपको पता है सूर्य दिखाई सफेद भले पड़ता है पर उसमें सात रंग हैं। उसकी रोशनी अगर आप सात एक कागज पर सात रंग बनाओगे और उस चक्र को चलाओगे तो वो सफेद दिखाई पड़ता है। यानी सूर्य में कितने रंग हैं? सात रंग हैं, बट हमें दिखाई कितना पड़ता है? सिर्फ एक रंग, वो है सफेद रंग। तो सूर्य से क्या हम लेंगे? रंग। चंद्रापासून शांति, चंद्र जो रात में निकलता है उसे देखकर हमारे मन में क्या आती है? शांति मिलती है, शीतलता मिलती है, हमें शांति मिलती है, शीतलता मिलती है। चमचम नार्या तार्या पासून दिव्य घेऊया कांति। और ये जो आसमान में तारे चमचमाते हैं, पता है ना कैसे टिम टिम करते हैं। चमचम नारिया यानी टिमटिमाने वाले, तारे मतलब तारे।
आप जो तारे देखते हो, दिव्य घेऊया कांति, उनके चमक से हम क्या लेंगे? जो उनकी चमक है, उनकी कांति यानी तेज, उनकी चमक कैसी होती है? बहुत तेज चमक होती है। उससे हम क्या सीख लेंगे? हम अपने जीवन में भी तेज यानी कांति लाएंगे। फुलापासून गंध घेऊया। फूल, फूल तो आप सभी को पता है, फूल जो जिससे हम माला बनाते हैं, जिससे हम गजरा बनाते हैं। फुलापासून, फूल से हम क्या लेंगे? गंध, खुशबू। फूल की क्या खासियत होती है? वो अपनी सुगंध फैलाता है। कोकिला कडून गाणे, कोकिला मतलब क्या होता है हिंदी में? कोकिला यानी कोयल। आप देखो कोयल की आवाज सुनने के लिए हम कितने आतुर रहते हैं। कोयल जब बोलती है तो कितनी मीठी भाषा बोलती है और हम झुक झुक कर उसको डाली में ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो कोयल से हम क्या सीखेंगे? मीठे गाने यानी मीठा बोलना। झुळझुळणाऱ्या झऱ्यापासून घेऊ नवे तराणे। झरा यानी झरना, झुलझुला कर जो चलता है, झरना जो बहता है, उससे हम क्या सीखेंगे? तराना, एक गीत। जैसे जब झरना बहता है ना तो ऐसे लगता है उसकी आवाज से कोई गीत निकल रहा है। झाडापासून घेऊ सावली, मातीपासून जगणे। झाड़ यानी पेड़, पेड़ से हम क्या लेंगे, क्या सीखेंगे? जैसे पेड़ सबको बिना मूल्य, बिना किसी पैसे के सबको सावली यानी छाया देता है। सावली मतलब क्या? छाया। माती पासून जगणे, और माती यानी मिट्टी। मिट्टी क्या करती है? सभी को अपने अंदर समावित करती है। आप कोई भी बीज मिट्टी में डाल दो, वो थोड़े दिन में उसमें अगर हम पानी पड़ेगा तो अपने आप उस बीज में से एक जीवन निकल आता है, एक अंकुर निकल आता है। माती पासून जगणे, मिट्टी से हम क्या सीखेंगे? जीवन को जगना, जीवन देना। गड़गड़णाऱ्या ढगापासून घेऊ जीवन गाणे। गड़गड़णाऱ्या यानी गड़गड़ाहट की आवाज। ढग मतलब होता क्या होता है? आसमान में जो हमें बादल दिखाई देते हैं ना, वो ढग। ढग जब बहुत सारे ढग आ जाते हैं, बहुत सारे जब बादल आ जाते हैं तो उनकी आवाज कैसे आती है? एक दूसरे से जब टकराते हैं तो गड़गड़ाने की आवाज आती है। घेऊ जीवन गाणे। तो यहाँ पर कवि ने क्या बताया है कि उसकी आवाज से डरो नहीं, उसकी आवाज को भी एक जीवन का गीत समझ के उससे हम वो सीख लेंगे। प्रभात काळी एक शिकूया, जगवित जीव जगूया। प्रभात यानी सुबह। सुबह के समय हम जल्दी उठकर हम क्या करते हैं? सुबह के समय व्यायाम करते हैं, ब्रश करते हैं, स्कूल की तैयारी करते हैं। सुबह सुबह हमें उठना चाहिए। जगवित जीव जगूया, जीवन जगना सीखेंगे हम। संध्या समय एक होनी। संध्या मतलब शाम के समय हम सब एक होंगे, एकत्र हो जाएंगे। संध्या यानी संध्या मतलब शाम।
सारे मित्र हंसूया। और जब हमारा पढ़ाई लिखाई का कार्य सब पूरा हो जाएगा तो शाम को सब हम एकत्रित होकर ईश्वर की प्रार्थना करेंगे। देखो ये बच्ची कैसे प्रार्थना कर रही है, ये बच्चे मिलकर खेल रहे हैं। हम सब एकत्रित होकर क्या करेंगे मित्र, आपस में खेलेंगे, मिलेंगे, हंसेंगे और एक साथ एकत्रित रहेंगे। और इसको लिखने वाली नीलम मानगावे। अभी हम मैं इसमें से आपको जो थोड़े से नए और कठिन शब्द हैं वो बता रही हूँ। कांति मतलब तेज, मैंने आपको पहले बता दिया था। प्रभात यानी पहाट, मराठी में पहाट, हिंदी में कहेंगे सुबह। सूर्योदय का काल मतलब सूर्योदय का समय। पहाट, प्रभात का यानी प्रभात काल यानी पहाट यानी सुबह यानी सूर्योदय का समय। संध्या काल यानी शाम का समय यानी सूर्यास्त का समय, ठीक है। इसके बाद हम स्वाध्याय इस पाठ का प्रश्न उत्तर देखेंगे। रिकाम्या जागा भरा। पहला है घेऊ सावली। ये हमें क्या करना है, इसमें से ही ढूंढना है। देखो झाड़ा पासून घेऊ सावली, तो घेऊ सावली के पहले क्या है, झाड़ा पासून, तो यहाँ पर हम लिखेंगे झाड़ा पासून घेऊ सावली। माती पासून जगणे, पासून जगणे उसके पहले क्या आएगा, माती। ये सब आपको जो खाली जगह भरना है वो सब आपके इस कविता से ही निकाल कर भरना है, ठीक है। एक शिकूया प्रभात काळी एक शिकूया, जीव जगूया, उसके पहले क्या आएगा रिक्त स्थान में, जगवित, जगवित जीव। देखो यहाँ पर सब मिलेगा आपको, जगवित जीव जगूया। कवितेतील कोणाकडून काय घेता येईल, घे येईल ये लिहा, ते लिहा, मतलब कविते से हमें किससे क्या मिल, मिल सकता है, किससे क्या ग्रहण कर सकते हैं वो हमें पता चलेगा, उससे हमें यहाँ पर लिखना है। सूर्य, सूर्यापासून रंग, चंद्रापासून शांति, तारा से क्या मिलेगा, कांति, फूल गंध, फूल हमें क्या देता है, गंध देता है। कोकिळा गाणी, गाणी यानी गीत, गीत सुनाती है, हम उनसे गीत सीख सकते हैं। झरा नवे तराने, नए तराने, तराना, तराना छेड़ता है। झाड़ सावली यानी छाया, माती जगणे, जीवन जगना। कवितेत अभी तीसरा प्रश्न तीन है। कवितेत चमचम शब्द आलेला आहे, यासारखे शब्द माहीत करून घ्या व लिहा। अभी जैसे कविता में चमचम शब्द आया है, ऐसे अन्य और शब्द हमें लिखना है। तो जैसे छम छम, सरसर, खड़खड़, तड़तड़, गड़गड़, फड़फड़। तो मैंने आपके लिए ये स्वाध्याय भी यहाँ पे हल कर देना है। अब आपको ये कविता अच्छे तरीके से गाना है और इसको सुर ताल में इसको याद करना है, उसके बाद स्वाध्याय हल करना है। ओके।